Hello ladies and gentlemen, welcome back to my channel. How are you all? अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो, अगर आप मुझे नहीं जानते तो बता दूं, मेरा नाम shiv pandey है और मेरे चैनल का नाम है famaha.
Fashion, makeup, hair, famaha.
Alright people, अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा हो तो आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो में मैंने बताया था कि कैसे बेस के पहले आप मॉइस्चराइजर लगा सकते हैं, स्किन टाइप के लिए अच्छा है या कौन सा नहीं है, या आपको क्या करना चाहिए। अब मॉइस्चराइजर वाला वीडियो हो चुका है, अगर आपने नहीं देखा तो आप जाके पहले वो वीडियो देखिए, फिर आके ये वीडियो देखिए कि आपको समझ पाए सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप में मैं आपको बताने वाला हूँ कि बेस कैसे करें। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, बेस के पहले हमें corrector करना पड़ता है अपने स्किन को। corrector के लिए आपने देखा होगा मैं ऑरेंज कलर यूज करता हूँ अपने वीडियोज में बहुत बार, ग्रीन नहीं यूज करता। ग्रीन corrector इसलिए होता है कि आपको जब पिंपल आता है इसलिए, ऑरेंज corrector इसलिए होता है under eye dark circle pigmentation ये सब हटाने के लिए। पिगमेंटेशन हम सबको होता है क्योंकि हम अक्सर क्या करते हैं, धूप में सनस्क्रीन लगा के नहीं जाते हैं we Indians, और यहाँ पे गर्मी है ही बहुत ज़्यादा, इसलिए पिगमेंटेशन हम इंडियंस के स्किन पे ऑफकोर्स होता है। तो पिगमेंटेशन को हटाने के लिए और स्पेशली शेव एरिया को हटाने के लिए, अगर आप लड़के हैं और आप ट्रांसफॉर्मेशन वीडियो करना चाहते हैं या फिर आप makeup करना चाहते हैं और आपको ये चीज़ नहीं दिखानी शेव करने के बाद भी, तो आप ऐसे अपना स्किन करेक्ट करें। और अगर आप लड़कियाँ डार्क सर्कल हटाना चाहते हैं या पिगमेंटेशन हटाना चाहती हैं तो आप भी corrector स्टेप जरूर करें। corrector स्टेप करना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी डार्क सर्कल है उस चीज को हटाने के लिए। जरूरी नहीं कि आप बहुत ज्यादा लगाए, डिपेंड करता है कि आपका वो डार्क पार्ट कितना डार्क है, उस हिसाब से आपको corrector यूज करना रहता है। corrector मेरे पास दो टाइप का है गाइस, एक liquid है जो एल ए प्रो concealer है और एक क्रीम है मेरे पास, ये क्रेलॉन का डर्मा पैलेट में से क्रीम है। मैं अक्सर क्रीम लगाता हूँ अपने ऊपर, एल ए प्रो को मैं अंडर आई और फोरहेड के लगाता हूँ, लेकिन ये शेव एरिया के लिए मैं यहाँ पे क्रीम लगाता हूँ क्योंकि क्रीम मुझे लगता है बेस्ट है। और सेकंड थिंग, मेरी स्किन ड्राई है जिससे आ, मैं liquid लगाना अवॉइड करता हूँ, तो जिससे ये बेस्ट होता है। तो चलिए अब हम लगाएंगे। मैं यहाँ पे क्रीम लगाने वाला हूँ, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे लगाएं। आप देख सकते हैं मैंने स्किन corrector को वहाँ वहाँ लगा लिया जहाँ पे मैंने शेव कर रखा था। बेसिकली ये इसलिए लगाया जाता है कि जहाँ पे आपने शेव किया है उसको आप हाइड कर सकें। मैं आपको liquid भी दिखाना चाहता हूँ कि कैसे यूज़ करते हैं, इसलिए मैं ये एल ए प्रो को यूज़ करूँगा अपने अंडर आई के लिए और अपने फोरहेड के लिए। आप देख रहे हैं मैं इतना हल्का सा ले रहा हूँ क्योंकि आ, मेरा अंडर आई बहुत ज़्यादा डार्क नहीं है, इसलिए डिपेंड करता है कि आपका अंडर आई कितना या फिर आपका जिस पे आप लगा रहे हैं वो कितना ड्राई है, उस हिसाब से आपको इसको लगाना रहता है।
मेरा फोरहेड बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है गाइस, इसलिए मैं लगा रहा हूँ। आईलिड पे भी आप लगा सकते हैं, अगर आप, आपको आईलिड अपना सेम कलर का दिखाना हो तो आप लगा सकते हैं। अक्सर क्या होता है कि आईलिड पे आप बहुत ज़्यादा foundation या कुछ लगाने वाले रहते हैं, इसलिए हम अवॉइड करते हैं लगाने के लिए उस पर। तो डिपेंड करता है कि आप आईलिड पे क्या करने वाले हैं। एक बार आपका स्किन करेक्ट हो गया तो आप foundation लगाएंगे। foundation के लिए मैं गाइस आप यहाँ पे liquid यूज़ करने वाला हूँ, पैक का foundation. गाइस मैं foundation इसलिए मिक्स करता हूँ क्योंकि मुझे मेरे स्किन टोन का नहीं मिला। बेसिकली foundation लगाने के पहले आप ये जाने, आप किसी भी शॉप में जाएं, वहाँ पे टेस्टर मांगे, आप टेस्ट करें अपने फेस के ऊपर एंड then उसको बाय करें। हमेशा foundation के लिए आप यही करें, आप पहले foundation अपने फेस पे लगाएं, फेस पे लगा के आप टेस्ट करें क्या आपसे मैच कर रहा है तभी लें। इंडिया में खास करके हमारी ये सोच है कि गोरा होना सुंदर होता है, which is so wrong, जिस चक्कर में बहुत लोग अप, अपने से लाइट foundation लगाते हैं और वो काफ़ी गंदा लगता है। गोरा होना is not a beauty, ना ही काला होने से आप कम सुंदर हो जाते हैं, that's rubbish thing, this is very racist guys. इसलिए आप हमेशा अपने मैचिंग का foundation, अगर आपको आपके मैचिंग का foundation ना मिले तो आप दो कलर को मिक्स करके लगा सकते हैं, जैसे कि मैं करता हूँ। यस गाइस, मैंने अपने foundation को मिक्स कर लिया। यहाँ पे मैं beauty blender ले रहा हूँ पैक का, आप देख सकते हैं मैंने इसको गीला किया है। मैंने जो अभी foundation मिक्स किया उसको मैं अपने फेस पे इससे लगाऊंगा, इस छोटे से ब्रश से, देख सकते हैं, और फिर beauty blender से इसको ब्लेंड करूंगा। गाइस आप ब्रश से भी अपने foundation को लगा सकते हैं, उससे कुछ नहीं होता, बट beauty blender से आपको थोड़ा सा डुई लुक आता है और beauty blender से आपका जो बेस होता है वो थोड़ा नेचुरल लगता है। मैं कभी कभी ब्रश भी यूज़ करता हूँ जब मुझे मन करता है, एंड कभी कभी डुई लुक जब मुझे लेना रहता है तब मैं beauty blender यूज़ करता हूँ। वैसे अगर आप डाउट में है कि आप कौन सा ब्रश या फिर beauty blender ले जो सस्ता और अच्छा हो, तो या फिर एटलीस्ट वैसा हो कि आपको प्राइस मिल सके। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, कभी भी अमेजॉन और फ्लिपकार्ट से ना लें, वहाँ पे फेक प्रोडक्ट्स मिलते हैं, आपको जो भी लेना हो नायका से लें। This is not a Nykaa sponsor video guys, but it's a reality. Nykaa पे सही चीज़ें मिलती हैं, इसलिए मैं नायका से ही सामान मंगाता हूँ और फेक नहीं होती वहाँ पे, इसलिए I suggest कि आप नायका से लें। गाइस आप देख सकते हैं मैंने अपने बेस को लगा लिया है, मैंने foundation लगाया और आप देख सकते हैं कितना फ्लॉलेस लुक आ रहा है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में मैं concealer लगाऊंगा। concealer लगाना गाइस is optional, मैंने एक वीडियो में अपने concealer नहीं लगाया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि concealer कैसे और कहाँ लगाना इंपॉर्टेंट है। गाइस बेसिकली concealer आप वहाँ लगाएं जहाँ की स्किन आपको हाईलाइट करनी हो, और मैं यहाँ पे फोर हेड पे लगाता हूँ हमेशा, नोज के बीच में लगाता हूँ यहाँ पे, और under eye is very important guys, under eye पे लगाना तो है ही ज़रूरी, और चिन पे।
इसको ब्लेंड करने के लिए गाइस मैं यूज़ करता हूँ ब्रश को। मैं concealer को कभी भी ब्लेंड करने के लिए beauty blender यूज़ नहीं करता हूँ, I don't know why. एक बार आपने अगर अपनी स्किन को कंसील कर लिया एंड foundation बेस अच्छे से कर लिया तो उसके बाद आप उस पर powder लगाएं। अगर आप क्रीम कॉन्टूर नहीं करने वाले हैं तो आपको अपने बेस को सेट करने के लिए powder लगाना होगा। powder के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ मेबलिन का ये master fix translucent powder. Guys translucent powder का फ़ायदा ये होता है कि ये ट्रांसलूसेंट होता है और इसमें कोई शेड नहीं होता, तो बेसिकली ये हर स्किन टोन पर जाएगा और आपको मैच नहीं करना पड़ेगा। ट्रांसलूसेंट powder लेके आप अच्छे से इसको लगा लें। इसको लगाने का कोई तरीका नहीं होता, बस आप powder की तरह इसे अच्छे से लगाएं कि जो आपका बेस है वो अच्छे से सेट हो जाए, कवर हो जाए। अदरवाइज किसी से आप गले मिले और उसने वाइट कपड़ा पहना होगा तब उस पर अपने मुंह का छाप छोड़ जाएंगे, which is not so watermelon. इसलिए powder लगाना is so important guys. और पीपल आप देख सकते हैं कि कैसे मेरा बेस हो गया फ्लॉलेसली। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया तो मुझे बिग लाइक they दो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। You guys can follow me on my Instagram handle which is famaha underscore, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपसे मिलूंगा अगले हफ्ते में नए वीडियो में। Till then stay with love you all, bye.